गुड इवनिंग फ्रेंड्स, आज के लेक्चर में हम कुछ और फार्मूले डिस्कस करेंगे trigonometry के। तो उसमें साइन टू ए के लिए है, कॉस टू के टू ए के लिए है। तो यहाँ पे पहला हम डिस्कस करेंगे साइन टू ए के लिए। तो साइन टू ए का formula जो होता है वो two sine A cos A, okay, two sine A cos A इसको लिख सकते हैं, या फिर साइन टू ए को एक और तरीके से लिख सकते हैं two tan two tan A upon one plus tan square A, one plus tan square A. Second है कॉस टू ए के लिए, तो cos two A equal to क्या लिख सकते हैं, कॉस टू ए को लिख सकते हैं cos square A minus sine square A, okay. इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं one minus two sine square A, इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं two cos square A minus one. तो cos two A equal to ज़्यादातर जो यूज़ होता है one minus two sine square A या फिर two cos square A minus one. ये जो formula है ये बहुत कम टाइम यूज़ होता है, ओके। तो ये दो फार्मूले हैं जो बहुत ज़्यादा यूज़ होते हैं, ओके। और जो है हमारे पास कि इसी को और हम एक थर्ड है हमारे पास कि अगर किसी ट्रायंगल के लिए कोई ट्रायंगल है तो उसमें जो तीन एंगल होते हैं ए बी सी ट्रायंगल के अंदर, उनका टोटल एंगल कितना होता है, 180 डिग्री होता है। टोटल कितना होता है, 180 डिग्री। यहाँ पर ड्रॉ कर देते हैं, ये ट्रायंगल है, ओके, ये हमने कहा ए है, ये बी है, ये सी है, ओके। तो इनका सम क्या होता है, तीन एंगल का सम 180 डिग्री होता है किसी भी ट्रायंगल के अंदर, ओके। तो अगर यहाँ पे A plus B plus C equal one eighty है तो हम यहाँ पे ये लिख सकते हैं कि sine A equal to sine B plus C, B plus C ये लिख सकते हैं। यहाँ पे अभी समझ नहीं आया होगा किस तरीके से ये sine A equal to sine B plus C लिख सकते हैं। तो यहाँ पे हम इसको क्या लिख सकते हैं, हम इसको A equal to one eighty minus B plus C लिख सकते हैं। A equal to B plus C को इस तरह भेज देंगे तो A equal to one eighty minus B plus C, okay. तो अब हम यहाँ क्वाड्रेंट की अगर बात करें तो मैंने क्वाड्रेंट में डिस्कस किया था ये वाई एक्सिस है, ये एक्स एक्सिस है। यहाँ पे क्या था, ऑल पॉजिटिव थे, okay, A S T C. Second quadrant में साइन पॉजिटिव होता था, थर्ड क्वाड्रेंट में टेन, फोर्थ क्वाड्रेंट में कॉस पॉजिटिव होता था। ओके, ये हमारा कौन सा होता था एक्सिस, 180 डिग्री एक्सिस होता था। तो मैंने क्या बताया था, इस तरफ बढ़ने पे 180 प्लस में जाते हैं, बट इस तरफ जाने पे क्या होता है, 180 माइनस में जाते हैं। तो यहाँ पे क्या है, 180 माइनस मीन्स क्या हो रहा है कि हम इस एंगल 180 माइनस का मतलब हम सेकेंड क्वाड्रेंट में हम आ रहे हैं, ये हमारा है सेकेंड क्वाड्रेंट है। सेकेंड क्वाड्रेंट में आ रहे हैं तो सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, साइन पॉजिटिव होता है। इसलिए यहाँ पे अगर दोनों तरफ में साइन ले लेते हैं हम, इस तरफ में अगर यहाँ पे ऐसे बात करें direct, sine A equal to sine 180 degree minus A plus B, okay, इस तरीके से अगर हम ले लें, ओके, तो साइन दोनों तरफ लेने से क्या हुआ, यहाँ पे अगर साइन हट भी जाएगा तो ए इक्वल टू क्या होगा, 180 माइनस ए प्लस बी होगा, A equal to 180 minus means B plus C, sorry 180 minus B plus C होगा, ओके, बी प्लस सी होगा। तो sine A equal to sine 180 minus, अगर इसको हम बोल दें कि ये थीटा है तो साइन 180 माइनस थीटा क्या होता है, साइन 180 है माइनस थीटा का मतलब हम सेकेंड क्वाड्रेंट में आ गए। तो सेकेंड क्वाड्रेंट में क्या होता है, साइन पॉजिटिव होता है, तो 180 माइनस थीटा क्या होगा, साइन थीटा ही तो होगा। Sine 180 minus theta, second quadrant में वापस जाएंगे तो क्या होगा, थीटा होगा। थीटा की वैल्यू कितनी है, बी प्लस सी है। इस वजह से क्या हो रहा है कि हमारा sine A equal to sine B plus C आ रहा है। ओके, एक और है कॉस के लिए है, वो दूसरा सेकंड क्या है, कॉस के लिए है। तो यहाँ पे कॉस ए इक्वल टू कितना आएगा, cos A equal to minus cos B plus C आएगा, B plus C. Okay, minus क्यों आएगा, अगर यहाँ पे साइन की जगह कॉस लें तो कॉस 180 माइनस थीटा कितना होता है, 180 यहाँ है, कॉस 180 माइनस थीटा, हम सेकेंड क्वाड्रेंट में जाएंगे, सेकेंड क्वाड्रेंट में साइन के अलावा सारे निगेटिव में आते हैं, मतलब कि 180 अगर कॉस 180 माइनस थीटा होगा तो माइनस कॉस थीटा आएगा। ओके, तो अगर यहाँ पे कॉस लिखें तो कॉस 180 माइनस थीटा करेंगे तो माइनस कॉस थीटा आएगा, इसलिए माइनस कॉस थीटा, थीटा क्या है, हम बी प्लस सी माने हैं तो बी प्लस सी आ जाएगा। तो sine A equal to sine B plus C कर देंगे, cos A equal to minus cos B plus C कर सकते हैं। इस तरीके से ट्रायंगल में अभी जैसे कि कुछ क्वेश्चंस आएंगे उनमें ट्रायंगल में इसी तरीके से यूज़ करना होता है कि साइन ए पूछ देगा, ठीक है, तो दो एंगल हमारे दे रखे हैं, तो इस तरीके से हम इ-, इन, इन सब फार्मूले के थ्रू हम यूज़ कर सकते हैं इन सारी चीज़ों को। ओके, तो आज के लेक्चर के लिए इतना ही है। Thank you.